नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका GoodMorningIndia में। विवादों में घिरे महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनिल देशमुख ने अपने ऊपर लग रहे आरोपों को लेकर एक बयान जारी किया है। अनिल देशमुख ने इस बाबत मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को चिट्ठी लिखी है। चिट्ठी में देशमुख ने कहा है कि मुंबई पुलिस के पूर्व कमिश्नर परमबीर सिंह ने उन पर वसूली के जो आरोप लगाए हैं, उन सभी आरोपों की जांच कराई जाए। वहीं परमबीर सिंह आज बॉम्बे हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकते हैं। चिट्ठी में अनिल देशमुख ने कहा है कि जब आरोपों की जांच होगी तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। अनिल देशमुख ने अपनी चिट्ठी में लिखा कि अगर सीएम जांच के आदेश देते हैं तो मैं इसका स्वागत करूंगा। bjp लगातार गृहमंत्री देशमुख के इस्तीफे की मांग कर रही है। बता दें कि परमबीर सिंह ने गृहमंत्री अनिल देशमुख पर अवैध उगाही का सनसनीखेज आरोप लगाया था। उन्होंने ये कहा था कि एंटीलिया विस्फोटक मामले में गिरफ्तार पुलिस अधिकारी सचिन वाजे से देशमुख सीधे संपर्क में थे। उन्होंने वाजे को हर महीने 100 करोड़ रुपए की अवैध उगाही करने का निर्देश दिया था। अनिल देशमुख के खिलाफ सीबीआई जांच की मांग कर रहे परमबीर सिंह आज बॉम्बे हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकते हैं। कल सुप्रीम कोर्ट ने परमबीर सिंह की याचिका सुनने से इनकार कर दिया था और महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनिल देशमुख के खिलाफ जांच की मांग हाईकोर्ट में रखने को कहा था। सुप्रीम कोर्ट ने इस बात पर भी सवाल उठाए कि परमबीर सिंह ने अपनी याचिका में देशमुख को पक्ष क्यों नहीं बनाया। अब परमबीर सिंह बॉम्बे हाई कोर्ट जा सकते हैं। मुंबई पुलिस के एपीआई सचिन वाजे की गिरफ्तारी के बाद आज उन्हें एनआईए कोर्ट में पेश किया जाएगा। एनआईए कोर्ट ने उन्हें 25 मार्च तक की पुलिस कस्टडी में भेजा था, जिसके बाद आज एनआईए फिर से एनआईए कोर्ट में पेश कर उनकी कस्टडी की मांग करेगी। सचिन वाजे को 14 मार्च को गिरफ्तार किया गया। इससे पहले सचिन वाजे ने ठाणे की एक अदालत में अग्रिम जमानत दाखिल की थी, लेकिन कोर्ट ने इसे खारिज कर दिया था। दिल्ली के नगर निगमों में स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 की बड़ी मुहिम चलाई जा रही है। इस अभियान के तहत जागरूकता मुहिम के साथ साथ कड़ाई से उसको पालन करवाने का भी काम हो रहा है। तीनों नगर निगम स्वच्छ सर्वेक्षण अभियान के तहत तेजी से काम कर रहे हैं। इसमें अस्वच्छता के खिलाफ जीरो टॉलरेंस नीति को ध्यान में रखते हुए कदम भी उठाए जा रहे हैं। दक्षिणी दिल्ली निगम के आयुक्त ज्ञानेश भारती ने दक्षिणी जोन की उपायुक्त डॉक्टर सोनल स्वरूप के साथ दक्षिण जोन का निरीक्षण कर क्षेत्र में चल रही विभिन्न परियोजनाओं और निगम सुविधाओं का जायजा लिया है। इस निरीक्षण के दौरान जोन के सभी उच्च अधिकारी भी उपस्थित रहे। इस निरीक्षण के दौरान कूड़े के उचित निष्पादन के लिए जोन में चल रही विभिन्न कंपोस्टिंग साइट का भी दौरा किया गया। साथ ही अधिकारियों से कहा गया है कि वो नागरिकों को गीला और सूखा कूड़ा अलग-अलग करने के लिए प्रेरित करें और होम कंपोस्टिंग प्रक्रिया के बारे में जानकारी दें। आपको बता दें कि पहले से ही निगम की तरफ से मार्केट एसोसिएशन और आरडब्ल्यूए के सहयोग से स्वच्छता को लेकर जन जागरूकता अभियान चलाए जा रहे हैं। पार्कों में सूखी पत्तियों और रसोई के गीले कचरे से कंपोस्ट तैयार किया जा रहा है। इसके अलावा नए सीएनजी प्लांट और लैंडफिल साइट के लिए भी कार्य लगातार जारी हैं।
पश्चिम बंगाल और असम से पहले चरण की वोटिंग 27 मार्च को होगी। आज शाम पांच बजे पहले चरण के लिए चुनाव प्रचार थम जाएगा। प्रचार थमने से पहले गृह मंत्री अमित शाह, सीएम ममता बनर्जी, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ, गौतम गंभीर की ताबड़तोड़ रैलियां हैं। असम की सैंतालीस विधानसभा सीटों पर और बंगाल की 30 सीटों पर 27 मार्च को चुनाव होंगे। असम के 12 जिलों में चुनाव होने हैं, जिसमें 5 आदिवासी सीट है। असम में 3 फेज में चुनाव हो रहे हैं। वहीं पश्चिम बंगाल के 5 जिलों की 30 सीटों पर चुनाव होने हैं। बंगाल की 30 सीट पर 4 सीट दलित सीट हैं, जबकि 7 सीट आदिवासी हैं। बंगाल में अमित शाह की 4 रैलियां, ममता बनर्जी की 4 रैलियों का कार्यक्रम है। वहीं रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की बंगाल में रैलियां हैं। इसके अलावा उत्तर प्रदेश के योगी आदित्यनाथ की बंगाल में रैलियों की भरमार है। ममता बनर्जी के लिए नंदीग्राम में प्रचार शिशिर अधिकारी नहीं करेंगे, ऐसी जानकारी मिल रही है कि शुभेंदु अधिकारी के पिता शिशिर अधिकारी ने कहा है कि ममता के लिए नंदीग्राम में प्रचार नहीं करेंगे। उन्होंने कहा, मेरे बेटे का अपमान किया गया है और लगातार उसे अपमानित किया जा रहा है और मैं अपने बेटे के साथ हूं। हर एक पिता चाहता है कि उनका बेटा आगे बढ़े और मैं भी चाहता हूं कि मेरा बेटा भी राजनीति में बढ़े। वोटर इस बार के चुनाव में करारा जवाब देगा। मोदी हमसे मिले और स्टेज पर सुखद अनुभव का आदान प्रदान हुआ। GoodMorningIndia की खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए NEWZ World India.